नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Vijendra Singh Rathore सभी का Aadhar ICS में स्वागत करता हूं, जो ऑनलाइन माध्यम से जुड़े हैं हमसे और सभी हमारे प्यारे ऑफलाइन वाले विद्यार्थी। पिछली क्लास में हमने पाषाण काल के बारे में पढ़ा था इतिहास के अंतर्गत। आज हम अगला चैप्टर hadappa sabhyata लेकर आए हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये। और hadappa sabhyata को भारत की पहली नगरी, जो जो हमारे देशों में नगरीय क्रांति हुई है उसमें पहला चरण हमारा hadappa sabhyata का आता है। ठीक है, यानी कि ये भारत की पहली नगरीय क्रांति थी hadappa sabhyata. ठीक है, समझ समझ के पढ़ेंगे। तो जब हम ब्रिटिश काल में आते हैं तो रेलवे लाइनें बिछाई जा रही थी। 1801 में ब्रिटेन में पहली बार रेलवे लाइन बिछाई गई। ठीक है, और 1826 के आसपास अमेरिका के इतिहासकार चार्ल्स मेंशन भारत के दौरे पे थे। चार्ल्स मेंशन, है ना, इन्होंने पहली बार इस टीले को देखा। तो प्रश्न आता है कि हड़प्पा के टीले को सबसे पहले किसने देखा? तो चार्ल्स मेंशन ने देखा। चार्ल्स मेंशन, मेंशन ने इसको मेंशन किया, देखा। ठीक है, इन्होंने उसके बाद में जो बंगाल के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड एमहर्स्ट, उनको बताया, इसकी जानकारी दी। ठीक है, फिर अठारह सौ बावन में अलेक्जेंडर कनिंघम को पुरातत्व सर्वेक्षण का जो विभाग था, पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग था, उसका अध्यक्ष बनाया गया अलेक्जेंडर कनिंघम को। ठीक है, अठारह सौ बावन में जब लॉर्ड डलहौजी का समय था तो भारत में भी रेलवे ट्रैक बिछाए जा रहे थे, रेलवे का विकास हो रहा था। ठीक है, तो कराची से जो लाहौर की रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, वहाँ के कुछ मजदूरों ने कनिंघम को अठारह सौ तिरपन के आसपास सूचना दी कि जो पास का एक टीला है उसमें कुछ पक्की पक्की ईंटें हैं, उनका वो रेलवे ट्रैक में जो गिट्टियों का इस्तेमाल होता है वहाँ पर गिट्टी के रूप में उन पक्की ईंटों का प्रयोग कर रहे हैं। ठीक है, गिट्टी के रूप में पक्की ईंटों का प्रयोग कर रहे हैं। तो कनिंघम ने ही तिरपन से लेकर तिहत्तर तक इस टीले का मुआयना किया। उसके बाद में इस, इस टीले के बारे में या इस सभ्यता के बारे में, हड़प्पा के बारे में उन्नीस सौ बारह में जॉन फ्लिट ने एक मैगजीन में इसका उल्लेख किया। ये जो मैगजीन थी ये भी काम की है, इससे प्रश्न आते हैं आपके। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया की एक मैगजीन थी नेवर, नेवर में इस टीले के बारे में उन्नीस सौ बारह में जॉन फ्लिट ने उल्लेख किया। तो आपको नेवर मैगजीन याद रखनी है, फ्लिट का नाम याद रखना है, कब की बात है? 1912 की बात है, 1912 की बात है, है ना। अच्छा, एक और बात यहाँ पर आती है कि ये एशियाटिक सोसाइटी का नाम आया, इसकी स्थापना कैसे हुई? तो सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स ने इसकी स्थापना की थी। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया पूरा नाम है इसका। इसकी स्थापना सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स ने की थी। इसी में पहली बार महाभारत का अनुवाद अंग्रेजी में हुआ था ना, पहला अनुवाद किया था इसने अंग्रेजी में महाभारत का भी। इसका उद्देश्य क्या था एशियाटिक सोसाइटी का? तो भारत का जो प्राचीन गौरव है उसको लिपिबद्ध करना था, ठीक है। प्राचीन जो गौरव हमारा है उसको लिखना है, लिखने का काम लिपिबद्ध रूप में करना ताकि वो संभल सके, लंबे समय तक चल सके। 1905 में पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई थी, कर्जन ने की थी 1905 में, ठीक है। पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई थी? 1905 में हुई थी। जो विद्यार्थी ऑफलाइन ऑनलाइन माध्यम से जुड़े हैं वो उनसे आग्रह ये रहता है कि वो पेन और पेपर लेकर बैठें ताकि कुछ चीज़ें जो हैं, काम की चीज़ें हैं, वो नोट डाउन कर सकें, ठीक है। आगे बात करते हैं, 1920 के आसपास हम आते हैं तो 1920 में ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जो निदेशक थे वो जॉन मार्शल बनाए गए थे, जॉन मार्शल। और इन्हीं के नेतृत्व में ही दयाराम साहनी ने इस जो स्थल था हड़प्पा हड़प्पा इसका उत्खनन प्रारंभ किया था, ठीक है। तो यहाँ पर हम महत्वपूर्ण बातें अब इसके इसको आगे और डिस्कस करेंगे। पहली बार किसने देखा? तो पहली बार 1826 में चार्ल्स मेंशन ने देखा। इसका नामकरण किसने किया? इसका नामकरण, इस सभ्यता का नामकरण जॉन मार्शल ने किया था, ठीक है। अब यहाँ पर भी एक कुछ समस्याएं आती हैं कि इसका नाम hadappa sabhyata क्यों पड़ा? अच्छा, इसका पहले नाम सिंधु घाटी सभ्यता था, इसको हम सिंधु घाटी सभ्यता भी बोलते हैं, hadappa sabhyata भी बोलते हैं। तो सही क्या है? तो इसका प्रारंभिक नाम सिंधु घाटी सभ्यता था, क्योंकि इसके अंतर्गत जितने भी स्थल जो हमें प्राप्त हुए हैं, जिनका उत्खनन किया, खुदाई की है, वो सब सिंधु नदी के किनारों पर स्थित थे, इसीलिए इसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता रखा गया। लेकिन जब कालांतर में धीरे-धीरे और स्थलों की खोज होती गई, वर्तमान में लगभग 2000 से अधिक स्थल हैं इसके, तो ये स्थल हमें सिंधु नदी के अलावा और अन्य नदियों दूर दराज तक हमको प्राप्त होते हैं। तो अब इसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता कहना उचित नहीं रहा, क्योंकि स्थल हमें सिंधु नदी के अलावा और अन्य स्थानों से भी मिल रहे हैं और नदियों से भी मिल रहे हैं। तो इसका नाम हमने hadappa sabhyata रखा, और वो इसलिए रखा क्योंकि पहला जो स्थल था जिसकी खुदाई हुई थी, उत्खनन हुआ था, वो हड़प्पा स्थल था, ठीक है। तो सही नाम क्या है इसका? hadappa sabhyata. और ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह भी है कि जब हम hadappa sabhyata की बात करेंगे तो इसके अंतर्गत सारे स्थलों के बारे में हम बात करेंगे, सारे जो कल्चर था इनका, जो रहन सहन था, जो खान पान था, जो कुछ भी था, वो पूरा एक टाइम पीरियड के अंतर्गत हुआ सभ्यता की हम बात करेंगे। और लेकिन जब हम हड़प्पा स्थल की बात करेंगे तो हम केवल हड़प्पा बोलेंगे, तो hadappa sabhyata सब हो जाएगा, ठीक है।
आगे बात करते हैं तो इसका क्षेत्रफल की बात करते हैं। हड़प्पा सभ्यता तीन देशों में फैली हुई है, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता तीन देशों में फैली हुई है। कहाँ कहाँ फैली हुई है? भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। ये तीन देशों में इसका क्षेत्रफल फैला है पूरा। त्रिभुजाकार है, त्रिभुज के आकार में फैली हुई है, ठीक है, त्रिभुजाकार है। अभी तक इसके कितने 2000 से अधिक हमको स्थल मिल चुके हैं, ठीक है। इसका कुल क्षेत्रफल कितना है ये पूछता है। ये क्षेत्रफल की जो माप है वो एस आर राव ने की थी। तो इसका कुल क्षेत्रफल है बारह निन्यानवे छह सौ वर्ग किलोमीटर या किलोमीटर स्क्वायर ना, ठीक है। अब हम आगे बात करते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का उत्तरी, पश्चिमी, पूर्वी और दक्षिणी क्षेत्र छोर क्या है, जो आखिरी हमको स्थल अभी तक प्राप्त हुए हैं, है ना। यहाँ से प्रश्न आते हैं आपको। यहाँ पर जितने भी जो बातें बताई जा रही हैं, जितने भी फैक्ट्स बताए जा रहे हैं, वो सारे एग्जाम में आ चुके हैं या आ सकते हैं। ये इतना मिनिमम आपको कम से कम याद होना चाहिए, ठीक है। उस हिसाब से आपको ध्यान में रख के यहाँ पर आपको तैयारी की जा रही है। तो बात करते हैं, इसको ऐसे पढ़ेंगे। उत्तर में हमको जो स्थल मिलता है वो मिलता है मांडा, ये जम्मू कश्मीर में है। दक्षिण में मिलता है हमको दैमाबाद, ये महाराष्ट्र में है। पूर्व में मिलता है हमको आलमगीरपुर, ये यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है। पश्चिम में हमको मिलता है जो उसका स्थल मिलता है सुतका गेंडोर, ये आपका पाकिस्तान में है। तो ये हमारा पूरा स्थलों का हो गया, उत्तर पर पूरा पश्चिम दक्षिण, ठीक है। अफगानिस्तान की हम बात करें तो अफगानिस्तान में हमको दो स्थल मिलते हैं जो परीक्षा में पूछते हैं, आप नोट कर लीजिए उनको। अफगानिस्तान के जो दो स्थल हैं, एक का नाम है मुंडीगाक, एक का नाम है सुर्तगोई। मुंडीगाक और सुर्तगोई, क्लियर। अच्छा, अब इसका अगर हम देखें उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम जो लंबाई और चौड़ाई है वो कितनी है, तो उत्तर से दक्षिण की बात करते हैं हम तो ये है 1400 किलोमीटर, और पूर्व से पश्चिम की बात करते हैं तो ये है 1600 किलोमीटर, ठीक है। क्लियर बना लीजिए आप लोग।
सभ्यता की हम बात करते हैं कि सभ्यता का जो समय है वो कब से कब तक था, तो ये बड़ा बहुत सारे इतिहासकारों ने, बहुत सारे पुरातत्वविदों ने इसकी खोजबीन करी और जो सामग्री थी उसके आधार पर इनका टाइम निर्धारण किया। लेकिन हमें जो डेट्स याद रखनी है वो हमको रखनी है कार्बन डेटिंग के आधार पर। कार्बन डेटिंग क्या होती है बताएंगे इसके बारे में भी। कार्बन डेटिंग के आधार पर इस सभ्यता का जो समय है वो है 2350 से लेकर 1750 ईसा पूर्व की बात है ना। किसके आधार पर है? कार्बन डेटिंग के आधार पर 2350 से लेकर 1750। अच्छा, कार्बन डेटिंग होती क्या है? कार्बन डेटिंग की बात करते हैं तो कार्बन डेटिंग में हम ये समझें कि जो कार्बन है, जानते हैं ना कार्बन, कार्बन के दो अपरूप होते हैं, एक होता है सी बारह और एक होता है सी चौदह, ठीक है। और कार्बन लगभग सभी जीवों में पाया जाता है, ठीक है। तो ये एक रेडियोधर्मी पदार्थ है, है ना। क्या है? रेडियो एक्टिव कार्बन जो होता है, रेडियोधर्मी पदार्थ है, ये क्या करता है? वायुमंडल में प्राप्त कार्बन डाइऑक्साइड के साथ लगातार मिश्रित होता रहता है, ठीक है, प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से, ठीक है। और शारीरिक रचनाएं जैसे पेड़ पौधे हो गए या जीव हो गए, में सारे जीवन में ये बना रहता है, होता रहता है, ठीक है। अब क्या होता है कि जब भी सी बारह और सी चौदह दोनों बराबर मात्रा में रहते हैं, और जब भी कोई किसी जीव की या किसी किसी की मृत्यु होती है तो जो कार्बन बारह है वो तो उतना ही रहता है क्वांटिटी में, लेकिन जो कार्बन चौदह है वो धीरे धीरे कम होने लगता है, उसकी मात्रा मरने के बाद कम होती जाती है। यानी कि हम कोई पुरानी से पुरानी हड्डी को लेके आए तो उस हड्डी के अंदर हम कार्बन बारह और कार्बन चौदह का तुलनात्मक अध्ययन करेंगे तो हम उस हड्डी की डेट निकाल सकते हैं कि ये कितनी पुरानी है। इसको हम नापते हैं गीगर काउंटर से, है ना। किससे नापते हैं? ये काम की बात है। किससे नापते हैं? गीगर काउंटर, गीगर काउंटर से नापते हैं। तो क्या होता है कि जो कार्बन बारह तो वैसा का वैसा बना रहता है, चौदह जो होता है वो आधा जब होता है तो उसको आधा होने में पाँच हजार सात सौ तीस, पाँच हजार सात सौ, पाँच हजार सात सौ तीस, इसमें हम लोग चालीस साल प्लस माइनस लेके चलते हैं कि इतना अंतर आ सकता है। और कुछ वैज्ञानिक कहते हैं कि पाँच हजार छः सौ अड़सठ प्लस माइनस तीस, है ना। तो इसको आधा होने में कार्बन को इतना समय लगता है।
ठीक है, तो दोनों का अगर हम तुलना कर लें कि बारह इतना बचा है और चौदह इतना कम हो गया, बारह इतना है और चौदह इतना कम हो गया, तो उससे हम उसकी का समय निकाल सकते हैं। ठीक है, समय हम निकाल सकते हैं, यानी कि जीव कब मरा था, कितना पुराना इसका ये अवशेष प्राप्त हुआ है, ठीक है, या कोई लकड़ी कब जली थी, है ना, तो उस कोयले से भी हम उसकी मात्रा को हम निकाल सकते हैं। ठीक है, क्लियर। तो कार्बन चौदह सॉरी कार्बन डेटिंग के आधार पर हड़प्पा सभ्यता का जो समय है वो है तेईस सौ पचास से लेकर सत्रह सौ पचास। ये आपको महत्वपूर्ण है और ध्यान रखना है कि समय क्या है इसका। ईसा पूर्व क्या होता है? ईसा पूर्व उल्टा चलता है, है ना, उसके बाद ईसवी आती है। तो जो ईसा मसीह का जन्म हुआ था उसके पहले का जो समय होता है वो ईसा पूर्व कहलाता है, और वो हम उल्टा काउंट करते हैं, तेईस सौ पचास पहले आ गया, सत्रह सौ पचास बाद में आ रहा है, तो इसलिए इसको ईसा पूर्व कहते हैं। ईसा मसीह के जन्म के पहले का समय ईसा पूर्व। ठीक है, उसके बाद में ईसवी चालू होगा जो कि कंटिन्यू अभी चल रहा है। अच्छा, इस हड़प्पा के बारे में हम बात करें तो हड़प्पा का उल्लेख हमको ऋग्वेद में भी मिलता है। आगे हम वेदों की बात करेंगे, ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद में हड़प्पा को एक शब्द, हड़प्पा के लिए एक शब्द, जो स्थल है हड़प्पा, उसके लिए एक शब्द का प्रयोग हुआ है, हरियूपिया नाम से इसका उल्लेख होता है ऋग्वेद में। <clears throat> Rigveda में हड़प्पा का उल्लेख हरियूपिया के नाम से होता है। अब ये सभ्यता के जब हमको इसका उत्खनन चालू हुआ, खुदाई चालू हुई, जो कुछ भी प्रक्रिया चालू हुई, तो प्रश्न आता है कि इसके निर्माता कौन थे, इस सभ्यता के निर्माता आखिर थे कौन? तो हमें इसके लिए हमको जब यहाँ का उत्खनन किया गया तो जो कंकाल हमको मिले वो हमको चार प्रजातियों के कंकाल मिलते हैं यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता में। उनके नाम भी आपको पता होने चाहिए। तो ऐसे याद कर सकते हैं हम, A M P M, S A alpine, Mediterranean, proto Australoid, Mongoloid. ठीक है, तो ये चार प्रकार के हमको कंकाल मिले जो प्रजाति थी उस समय की, है ना। ये चार प्रकार की प्रजातियों के हमें कंकाल मिलते हैं। तो इसके निर्माता कौन होंगे? तो जिसके कंकाल सबसे अधिक होंगे वो वहाँ की सभ्यता के मूल निवासी हम समझ सकते हैं कि होंगे, क्योंकि यहाँ की अभी तक हमको लिपि तो पढ़ने में आई नहीं कि लिपि में लिखा क्या इन्होंने, है ना। तो सबसे अधिक जो कंकाल, जो प्रश्न पूछता है कि हड़प्पा सभ्यता के निर्माता कौन थे, तो हम बोलेंगे भूमध्य सागरीय, मेडिटेरियन वाले, इनको हिंदी में बोलते हैं भूमध्य सागरी इस सभ्यता के निर्माता है। ठीक है, निर्माता कौन है? भूमध्य सागरीय। अब आपको कुछ नोट डाउन करना है, कम से कम जो महत्वपूर्ण दस स्थल जो हैं इनके, उनका खोज किसने उत्खनन किया, किस नदी किनारे है, और फिर हम इसके कुछ बेसिक फैक्ट पढ़ेंगे, कुछ स्थलों के बारे में मेन मेन बातें हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आप नोट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बोर्ड पे भी आपको लिख सकता हूँ। सबसे पहला स्थल हमारा आता है हड़प्पा। ये स्थल की बात है, सबसे पहले उत्खनन इसी का हुआ है ना। ठीक है, तो हड़प्पा किस नदी में बसा है? रावी नदी में बसा है। सारे जो स्थल हैं वो किसी न किसी नदी के किनारे स्थित हैं। ठीक है, कब इसकी उत्खनन हुआ? उन्नीस सौ इक्कीस में। किसने किया? दयाराम साहनी। सदाबहार प्रश्न है ये, हमेशा हर परीक्षा में पूछता है। हड़प्पा किस राज्य में है, किस देश में है? तो हम बोलेंगे पाकिस्तान में है ये। पाकिस्तान में हड़प स्थित हड़प्पा, इसका उत्खनन उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम साहनी ने किया और ये रावी नदी के किनारे स्थित है। इसको सभ्यता की राजधानी भी कहते हैं, इस स्थल को सभ्यता की राजधानी कहते हैं। नेक्स्ट स्थल नोट कर लिए, हमको कम से कम दस स्थल याद करने हैं, उनका जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है, है ना। नेक्स्ट आपका स्थल है मोहनजोदड़ो या मोहनजोदाड़ो, जोदड़ो, ये भी पाकिस्तान में है और ये सिंधु नदी के किनारे स्थित है। सिंधु नदी किनारे स्थित है। नदी कौन सी है? सिंधु। इसका उत्खनन कब हुआ? एक साल बाद उन्नीस सौ बाईस में हुआ। किसने किया? राखल दास बनर्जी ने किया। राखल दास बनर्जी ने उन्नीस सौ बाईस में इसका उत्खनन किया। ठीक है, नेक्स्ट है चन्हूदड़ो, ये भी पाकिस्तान में है। ठीक है, सिंधु नदी किनारे स्थित है, ये भी सिंधु नदी किनारे स्थित है। उन्नीस सौ इकतीस में इसका उत्खनन चालू हुआ, इसकी खुदाई चालू हुई और मजुमदार ने की इसकी खुदाई, मजुमदार ने की। ठीक है, नेक्स्ट आपका स्थल है, नोट कर लीजिए, करते जाइए आप नोट साथ में। नेक्स्ट है लोथल।
लोथल ये भारत में गुजरात राज्य में है, गुजरात में है ये, गुजरात में है। लोथल की जो नदी है वो बहुत पूछता है परीक्षा में कि किस नदी के किनारे स्थित है, तो ये भोगवा नदी के किनारे स्थित है। इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स की हम बाद, बाद में बात करेंगे। इसका उत्खनन एस आर राव ने किया। एस आर राव नाम अभी आपके बीच में एक और बार आया था। कब किया? 1957 में किया, उन्नीस सौ सत्तावन में किया। एस आर राव ने इस पूरी सभ्यता का जो क्षेत्रफल है बारह निन्यानवे छह सौ वर्ग किलोमीटर स्क्वायर, उसकी नाप इन्होंने ही की थी। नेक्स्ट स्थल आपका, ठीक है, लोथल महत्वपूर्ण है, भारत का है ये, गुजरात का। नेक्स्ट आपका है कालीबंगा। कालीबंगा ये राजस्थान में है। नदी किस नदी पर है? तो घग्गर नदी पर है ये, घग्गर नदी पर है। और इसका जो उत्खनन है वो अमलानंद घोष ने किया। अमलानंद घोष, अमलानंद घोष ने किया, 1953 में किया था, है ना, 1953 में किया था। ठीक है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण स्थल है, इसके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण चीजों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आपका है बनावली। बनावली ये हरियाणा में पड़ता है, भारत के हरियाणा में पड़ता है। ठीक है, हरियाणा में पड़ता है। ठीक है, और इसकी जो नदी है वो है रंगोई, रंगोई नदी के किनारे स्थित है। और उत्खनन किया था आर एस विस्ट ने। कब किया? 1973 में किया, 1973 में किया। ठीक है, नेक्स्ट है रंगपुर। आप लोग सब नोट कर लेंगे, जो नहीं कर पा रहे हैं वो वीडियोस देख के नोट कर सकते हैं। ठीक है, रंगपुर ये गुजरात में है, ये मादर नदी किनारे पर स्थित है। उत्खनन एम एस वत्स ने किया है। कब किया है? 1931 में, 1931 में। नेक्स्ट स्थल दैमाबाद। दैमाबाद महाराष्ट्र में है।
नदी का नाम क्या है? प्रवरा नदी। प्रवरा नदी के किनारे स्थित है ये, ठीक है। अच्छा, जो दैमाबाद है इसके बारे में बता दें कि इसको जो खोजा था स्थल को, क्योंकि ये हमारी सभ्यता का दक्षिणतम स्थल है, इसको उन्नीस सौ अट्ठावन में बीपी बोपर्दिकर ने खोजा था। उन्नीस सौ अट्ठावन में बीपी, ब्लड प्रेशर वाले हो गए, बोपर्दिकर, बोपर्दिकर ने इसका खोज की, इसकी खोज की थी, ठीक है। और बाद में फिर पुरातत्व विभाग ने इसको तीन बार इसका उत्खनन करवाया है, अभी तक तीन बार इसका उत्खनन हो चुका है दैमाबाद का, ठीक है। तो जो पहला है उत्खनन वो हमारे काम का है। तो पहली खुदाई जो हुई थी वो अट्ठावन से उनसठ के बीच में एम एन देशपांडे ने की थी। पहली खुदाई अट्ठावन उनसठ में किसने की थी? M N Deshpande, M N Deshpande ने की, ठीक है। फिर एस आर राव ने खुदाई की थी इसकी चौहत्तर से पचहत्तर के बीच में, है ना, एस आर राव ने की थी। फिर उसके बाद में एस एस सल्ली ने सड़सठ से उनसठ तक इसकी खुदाई की थी, ठीक है, दैमाबाद में। तो खुदाई जो था पुरातत्व विभाग करवा रहा था, तीन बार से खुदाई हुई थी। नेक्स्ट है आपका है रोपड़, अगला स्थल रोपड़, रोपड़ ऐसा आएगा, है ना, पंजाब में है, पंजाब में स्थित है, सतलज नदी किनारे है ये। वाई डी शर्मा ने 1955 में इसकी खुदाई की, 1955 में इसका उत्खनन वाई डी शर्मा ने किया, ठीक है। कितने नौ हो गए, एक और नोट कर लो, दस स्थल आपको कम से कम नोट करना है, क्योंकि देखो मध्य प्रदेश पीएससी या किसी अदर पीएससी में मुख्य परीक्षा में हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख स्थलों को लिखिए, ऐसे प्रश्न भी आते रहते हैं ना, आ जाते हैं। तो एक और स्थल है महत्वपूर्ण, वो है धोलावीरा। धोलावीरा, धोलावीरा कहाँ है? गुजरात में है। ये दो नदियों के किनारे स्थित है, मानसेरा और मनहर। मानसेरा और मनहर दो नदियों के किनारे स्थित है। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में इसका जो उत्खनन है वो जगपति जोशी ने किया था, जगपति जोशी ने किया था। साथ में इनका आर एस बिष्ट भी थे। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के आसपास इसका उत्खनन किया, ठीक है।
अब थोड़ा सा हम इस सभ्यता के बारे में बात करें कि सभ्यता थी क्या, किस प्रकार की थी। तो जानते हैं हम कि हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। सारे नगर मिलते हैं यहाँ पे हमको, nagar niyojan मिलता है, नगर के साथ साथ nagar niyojan भी मिलता है, है ना। नगरीय सभ्यता थी। आप कुछ पॉइंट नोट कर सकते हैं, एक दो चार पॉइंट, है ना। लिखिए, hadappa sabhyata नगरीय सभ्यता थी। जो भवन या मकान थे वो पक्की ईंटों के बने थे, कहीं कहीं पे कच्ची ईंटों का प्रयोग हुआ, लेकिन अधिकतम पक्की ईंटों का प्रयोग हुआ था। और जो ईंटों को जोड़ने का जो तरीका था वो इंग्लिश बॉन्ड पद्धति के आधार पर था। जैसे ना, जैसे कि एक ईंट ऐसे खड़ी कर दी हमने, ऐसे खड़ी कर दी, है ना, फिर उसके बाद में आड़ी ईंटें ले ली हमने, ऐसे ऐसे, फिर खड़ी ले ली, यानी कि लेटे हुए, फिर ऊपर से ऐसे ऐसे, है ना, पहले ऐसे फिर ऐसे ऐसे। तो ये इंग्लिश बॉन्ड पद्धति कहलाती है। ये जो ईंटें हैं इनका रेशियो हम बात करें, अनुपात पूछता है परीक्षा में, तो ईंटों का अनुपात क्या था, तो इनका रेशियो जो था वो चार अनुपात दो अनुपात एक के रेशियो में था। ठीक है, चार अनुपात दो अनुपात एक के रेशियो में था। ठीक है, यहाँ पर हम बात करें कि और हमें क्या मिलता है इन स्थलों से, फसल की हम बात करते हैं तो फसल में हमको ये पूछता है परीक्षा में कि हड़प्पा सभ्यता में कौन कौन सी फसलें होती थी या मिली हैं। तो पुरातत्वविदों को जो फसलें मिली हैं वो मिली हैं, नोट कर लीजिए, गेहूं, जौ, मटर, तिल, ज्वार, कपास, है ना, कपास, गेहूं, जौ, मटर, तिल, ज्वार और कपास, ये फसलें हमको मिलती हैं। धर्म की हम बात करें तो हमको, क्योंकि ये नगरीय सभ्यता थी तो नगर में ये लोग मोहर का इस्तेमाल करते थे, स्टैम्प का इस्तेमाल करते थे। तो कुछ स्टैम्प में हमको देवी देवता का आरोपण मिलता है। ठीक है, तो मातृ देवी की पूजा, उर्वरा देवी की पूजा, पशुपति की पूजा, ये साक्ष्य हमको मिलते हैं। मंदिर हमको नहीं मिलता यहाँ पे, एक भी प्रकार के मंदिर हमको हड़प्पा सभ्यता से नहीं मिले हैं, या फिर होंगे भी तो नष्ट हो गए हैं, लेकिन हमको मंदिर नहीं मिले हैं। ठीक है, तो क्या क्या, मातृदेवी, उर्वरा देवी जो कि उत्पादन की देवी होती है, उर्वरा देवी, पशुपति जिनकी तुलना हम शिव से कर सकते हैं, इनकी हमको मोहर के रूप में साक्ष्य मिलते हैं, मंदिर नहीं मिलते। ठीक है, आगे बात करते हैं, जो इनकी मोहर थी उसके ऊपर हमको एक कुबड़ वाले सांड की आकृति मिलती है। एक कुबड़ वाला जो सांड था वो उनका पूजनीय था, एक कुबड़ वाला सांड जिसकी एक कुबड़ हो, वो वृषभ जो सांड है वो पूजनीय इनका था। पक्षी में ये सफेद कबूतर, जिसको फाख्ता बोलते हैं, उसकी पूजा करते थे, सफेद कबूतर की। ठीक है, आगे बात करते हैं। अच्छा, इनका व्यापार की हम बात करें तो विदेशी व्यापार था, देसी व्यापार था। आपका मेंस में मुख्य परीक्षा में प्रश्न यहाँ से आता ही है, हड़प्पा सभ्यता का देसी व्यापार, विदेशी व्यापार किन किन देशों से था, तो वो मेंस का जो टॉपिक है हम बाद में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो विदेशी व्यापार किन किन देशों के साथ इनके थे, तो महत्वपूर्ण जो है मेसोपोटामिया, ठीक है, मेसोपोटामिया, मध्य एशिया, मिस्र, क्रीट और अफ्रीका के देशों से ये इनका विदेशी व्यापार होता था। मेसोपोटामिया, मध्य एशिया, मिस्र, क्रीट क्रीट और अफ्रीका के देशों से इनका विदेशी व्यापार था। आंतरिक व्यापार तो इनका था ही। तांबा कहाँ से लाते थे? तो तांबा ये खेतड़ी की खान से लाते थे। सोना कोलार की खान से लाते थे, कोलार कर्नाटक में पड़ता है, सोना कोलार की खान से लाते थे। चांदी अफगानिस्तान से और राजस्थान का जो जावरा है वहां से ये चांदी का आयात निर्यात करते थे। ठीक है, महंगे पत्थर पामीर के पठार से लाते थे। ठीक है, आगे हम बात करें कि नेक्स्ट है ना, अब हम बात करते हैं कि मोहनजोदड़ो के बारे में बात करते हैं कि मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है। तो मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला, मृतकों का टीला, क्योंकि यहाँ से हमें जब उसका उत्खनन किया हमने तो कनिष्क का स्तूप मिला। कनिष्क एक राजा हुए, बाद में उनका एक स्तूप बना था तो उसका नाम हमको पड़ गया मोहनजोदड़ो का अर्थ हो गया मृतकों का टीला। और ये प्रश्न बहुत पूछता है। ठीक है, अच्छा, एक हमको सुमेरा अभिलेख मिला है, सुमेरा अभिलेख। तो सुमेरा अभिलेख में मोहनजोदड़ो के लिए मेलुहा शब्द का उपयोग हुआ है। काम की बात है, सुमेरा अभिलेख में किस शब्द का उपयोग हुआ है? मेलुहा। मेलुहा का संबंध मोहनजोदड़ो से बताया गया है। ठीक है, मेलुहा क्या मिला है यहां से? यहां से हमको सबसे बड़ा अन्नागार मिला है, स्टोरेज अन्नागार मिला है, स्नानागार मिला है, विशाल एक तालाब मिला है। ठीक है, तालाब मिला है। और ये तालाब के बारे में बात करें तो जो तालाब है ना उसकी जो सीढ़ियां हैं वो उत्तर से दक्षिण है। प्रश्न यूपीएससी में आया था, उत्तर से दक्षिण में इसकी सीढ़ियां हैं, विशाल तालाब मिला है। यहाँ से हमको नृत्यांगना की एक कांसे की मूर्ति मिली है, डांसर की कांसे की मूर्ति साढ़े चौदह सेंटीमीटर की, ऐसे डांस करते हुए कुछ इस टाइप से आपको मिल जाएगी, ऐसे झुकी हुई है, है ना, डांस करते हुए नृत्यांगना की एक मूर्ति कांसे की बनी हुई है। बहुत अधिक मात्रा में कांसे के हमको उपकरण मिले हैं यहाँ से, है ना, और इसीलिए हम इस सभ्यता को, हड़प्पा सभ्यता को कांस्य सभ्यता भी कहते हैं, क्योंकि कांसा अधिक मिला है। ध्यान देने वाली बात है, है ना, कांसा अधिक मिला है। साढ़े चौदह सेंटीमीटर की मूर्ति प्रतिमा मिली है, मूर्ति मिली है नृत्यांगना की। ठीक है, एक योगी की आकृति मिली है हमको, योगी की आकृति मिली है। ठीक है, स्टैम्प के ऊपर योगी की आकृति मिली है हमको। ठीक है, एक योगी की आकृति हमको मिली, इसमें जो दाढ़ी वाला जो हमको नेट पे देखते हैं तो ऐसा दाढ़ी वाला जो कुछ थोड़ा क्षतिग्रस्त है लेकिन दाढ़ी बनी हुई है, पीछे चोटी बनी हुई है, है ना, ऐसे एक योगी की आकृति मिली है। जो हमको मुद्राओं के ऊपर इनके, सॉरी, जो इनके स्टैम्प के ऊपर या जो सील के ऊपर हमको जो योगी की आकृति मिलती है उसमें चार जानवरों का भी चित्र मिलता है, जो परीक्षाओं में पूछता है आपसे, क्रम से पूछता है। तो जो चार जानवर हैं कौन कौन से हैं? हाथी, हाथी, चीता, गेंडा, भैंसा, इसी क्रम में है हाथी, चीता, गेंडा, भैंसा, ठीक है, इसी क्रम में आपको याद रखना है। और कुछ काम के फैक्ट इसमें बात करें तो लोथल और सुतका गेंडोर, सुतका गेंडोर जो उसका पश्चिमी स्थल है और लोथल जो भारत का स्थल है महत्वपूर्ण, इन दोनों स्थलों को व्यापारिक बंदरगाह कहा गया है क्योंकि यहाँ पर व्यापार होते थे। लोथल से हमें कई व्यापारिक चीज़ें मिली हैं जो कहीं और से लाई गई हैं, है ना, व्यापारिक बंदरगाह कहते थे, ठीक है। और लोथल से याद आया कि लोथल, कालीबंगा और संघोल, एक और जगह है संघोल, ये तीन स्थानों पर हमको अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं और कहीं हमको अग्निकुंड नहीं मिलता। तीन स्थानों पर अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। अच्छा, इसका जो नगरी सभ्यता है, क्या सभ्यता है, इसका चित्र, चित्र के रूप में मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा। अभी मैं केवल मेन मेन फैक्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है, जो काम की बातें हैं आपको ध्यान रखनी है, एकदम बिल्कुल याद कर लेना है इनको, ठीक है। तो लोथल, कालीबंगा और संघोल से हमें अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं। लोथल से ही हमको तांबे का बना हुआ चार खिलौने मिलते हैं। हम उनको ऐसे कर सकते हैं, बीआरडीओ के रूप में याद कर सकते हैं, बतख, खरगोश, कुत्ता और बेल, ठीक है, रैबिट, डॉग, ऑक्स, है ना। ये चार, चार हमको मूर्तियां मिलती हैं तांबे की बनी हुई, लोथल से मिलती है। बहुत पूछा है परीक्षा में ये, ठीक है। कालीबंगा की बात करें तो कालीबंगा से हमें क्या मिलता है? तो कालीबंगा से हमको मिलती है मिट्टी की चूड़ियां, मिट्टी की चूड़ियां मिलती हैं, ठीक है। कालीबंगा, काली मिट्टी, है ना, ठीक है, याद रहेगा। मिट्टी की चूड़ियां मिलती हैं। और हल से हटाई गई जो मिट्टी होती है, सीता बोलते हैं ना उसको, हल से हटाई गई मिट्टी या जुते हुए खेत के साक्ष्य हमको कालीबंगा से मिलते हैं, ठीक है। दो महत्वपूर्ण फैक्ट है यहाँ के। देमाबाद से क्या मिलता है? देमाबाद से एक तांबे के रथ को हाँकता हुआ एक नग्न पुरुष है, उसका खिलौना मिलता है। तांबे का रथ चला रहा है वो, उसका एक हमको नग्न पुरुष, तांबे के रथ को हाँकता हुआ नग्न पुरुष का खिलौना या उसका साक्ष्य मिलता है, ठीक है। आगे बात करते हैं धोलावीरा। धोलावीरा से हमको सबसे बड़ी लिपि मिली है। अच्छा, लिपि तो पढ़ी नहीं गई, लेकिन सबसे बड़ा, बड़ा जो अभिलेख है वो धोलावीरा से मिला है हमको, ठीक है। लिपि कैसी थी इनकी, लिपि की बात आती है, है ना। तो लिपि के बारे में हम बात करते हैं। लिपि कैसी थी? लिपि के कई नाम इन्होंने इस सभ्यता के में दिए गए हैं, कई नामों से पुकारा गया है। डॉटेड, चित्रात्मक, गोमुत्रिका, जिगजैग भी बोलते हैं, जिगजैग, ठीक है। ये हमको लिपि यहाँ से मिली है। क्लियर, इतना हो गया। ये आपके पूरे मेन फैक्ट थे इसके, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि हड़प्पा सभ्यता का जो nagar niyojan था वो किस प्रकार का था। तो हम हड़प्पा स्थल है उसी को उठाते हैं, जो पहला स्थल है जिसकी खुदाई हुई थी, ठीक है। तो टीले के ऊपर इनका पूरा nagar niyojan हुआ है, नदी के किनारे बसे हैं, ठीक है। तो ये हमको दो टीले मिले हैं। पश्चिम का जो टीला है, पश्चिम का जो टीला है, ऐसा टीला मिला है, इसके ऊपर झुकी हुई सलामी करती हुई दीवारों से युक्त एक किला मिला है, बड़ा सा किला है। इसके चारों तरफ चेक पोस्ट बना है, चारों तरफ चार चेक पोस्ट मिले हैं, ठीक है। इस किले को, इस किले में संभवतः प्रशासक वर्ग जो यहाँ का पूरा काम संभालता होगा, प्रशासक वर्ग जो होगा, राजा हो सकता है या कोई जो भी यहाँ की प्रक्रिया होगी, वो व्यक्ति यहाँ पर रहता होगा, ठीक है। इस जो टीला है इसको एफ माउंट कहा है। किसने कहा है एफ माउंट? किसने कहा है? व्हीलर ने कहा है, व्हीलर ने कहा है, ठीक है। टीला, ठीक है, माउंट ए बी कहा है इसको, व्हीलर ने कहा है, ठीक है। इसके पूर्व में ये क्या है, चेक पोस्ट या यहाँ पर सुरक्षाकर्मी रहते होंगे। इसके ये है पश्चिम में। इसके पूर्व में हमको नगर मिलते हैं। नगर के दक्षिण में कब्रिस्तान बना हुआ है, कब्रिस्तान बना हुआ है, ठीक है। दक्षिण में कब्रिस्तान बना हुआ है। कब्रिस्तान में एक महत्वपूर्ण जो कब्र है हमको मिलती है वो है आर थर्टी सेवन। इस कब्र के बारे में भी परीक्षा में प्रश्न आते हैं, ठीक है। तो नगर के दक्षिण में कब्रिस्तान है, यहाँ पर हमको एक कब्र मिली है आर थर्टी सेवन रेसिड्यू है ना, थर्टी सेवन, क्योंकि एक एकमात्र कब्र ऐसी है जिसमें किसी जो डेड बॉडी को या शव को जो दफन किया है वो ताबूत के अंदर किया है, बाकी सारी कब्रों के अंदर बिना ताबूत के किया है। ये जो ताबूत था वो देवदार की लकड़ी का इस्तेमाल इसमें हुआ था, ठीक है। आगे बात करते हैं हम, ठीक है, यहाँ से हम आगे बात करते हैं, किले के उत्तर में जाते हैं, किले के हम और ऊपर उत्तर में जाते हैं तो हमको यहाँ पे मजदूरों की बस्ती मिलती है।
मजदूरों की बस्ती मिलती है, ठीक है, मजदूरों की बस्ती मिलती है। इन्हीं मजदूरों की जो बस्ती है लगभग सात और आठ की रो में टोटल पंद्रह हमको लाइन से बने हुए मजदूरों के आवास मिले हैं। और इन मजदूरों के आवास के जस्ट सामने हमको ओखली मिलती है, ठीक है, जिसमें गेहूं और इनके सबके हमको धान वान पीटने के साक्ष्य मिलते हैं। इसके मजदूर बस्ती के हम अगर पूर्व में जाएंगे तो यहीं पे हमको ईंट बनाने की भट्टियां मिलती हैं। लगभग चौदह से सोलह भट्टियां हमको जो ईंट बनाने की भट्टियां हमको मिली हैं। मजदूर बस्ती के हम उत्तर में जाते हैं तो हमको अन्नागार मिलता है, अन्नागार मिलता है। ये भी छः छः की रो में टोटल बारह अन्नागार हमको मिले हैं। और अन्नागार के उत्तर में जाते हैं तो रावी नदी बहती है, तो नदी के किनारे अन्नागार है। विदेशी व्यापार भी होता था, देसी व्यापार भी होता था, ठीक है। तो क्या बोलेंगे, हड़प्पा में टीले पर निर्मित एक किला है जिसकी दीवारें सलामी देती हुई झुकी हुई हैं, ठीक है। जो दीवारें हैं वो बाहर पक्की ईंटों से है, अंदर कच्ची ईंटों से है, ठीक है। और ईंटों का साइज बात करें तो अनुपात तो पता है चार अनुपात दो अनुपात एक है, ठीक है। इसके पश्चिम पूर्व में नगर है, पूरे nagar niyojan के बारे में हम अगला चित्र डिस्कशन करेंगे। दक्षिण में कब्रिस्तान है। कब्रिस्तान में हमको आर थर्टी सेवन कब्र महत्वपूर्ण है क्योंकि ये एकमात्र कब्र है जो ताबूत में है, बाकी कब्रें ताबूत में नहीं है। किले के उत्तर में मजदूर बस्तियां हैं, उसके उत्तर में अन्नागार है और उसके उत्तर में रावी नदी है। तो हड़प्पा जो स्थल है वो रावी नदी के दक्षिण में स्थित है, ठीक है। हड़प्पा स्थल चित्र बना लीजिए आप लोग, रावी नदी के दक्षिण में स्थित है। अच्छा, ईंटों को जोड़ने के लिए, ईंटों को जोड़ने के लिए ये लोग जिप्सम का प्रयोग करते थे। जिप्सम धातु जो है उसका प्रयोग करते थे, ठीक है, नोट कर लो। ये मजदूर बस्तियों में अपने को ओखली मिली है, यहाँ पे पंद्रह है तो पंद्रह ओखलियां मिल गई हैं यहाँ पे। ओखली समझते होंगे आप लोग, पंद्रह ओखली मिली है। अन्नागार को ग्रेनरी बोलते हैं, जिसमें अन्न भंडारण करते हैं। जो अन्नागार हैं सारे के सारे गेहूं के अन्नागार हैं, ठीक है। तो गेहूं के भंडारण से भी ये परिचित थे कि गेहूं को कैसे भंडारित करके रखते हैं। ये अन्नागार है, इसमें रोशनदान तो मिले हैं, खिड़कियां नहीं है, इसमें खिड़कियां नहीं मिलती, रोशनदान बने हुए हैं ऊपर, खिड़कियां नहीं बनी है, पैक है पूरी, ठीक है। आर थर्टी सेवन रेसिड्यू नोट कर लो।
हड़प्पा से हमको आर्सेनिक भी मिलता है, चिकित्सा में प्रयोग करते हैं आर्सेनिक का, ठीक है, चिकित्सा में प्रयोग होता है। जब उल्टी नहीं होती है ना तो आर्सेनिक पिला देते हैं, उल्टी हो जाती है। गरुड़ पक्षी की आकृति मिलती है हमको इसी हड़प्पा से। ऋषभ देव की आकृति मिली है हमको, मूर्ति मिली है ऋषभ देव की। ऋषभ देव कौन है? जैनों के प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव है ना, जैन धर्म पढ़ेंगे तब बात करेंगे, ठीक है। तो ये चित्र बन गया आपका। अब हम बात करते हैं इनका nagar niyojan कैसा था, है ना। तो हमको जो nagar niyojan है वो मोहनजोदड़ो का बड़ा अच्छा मिलता है देखने के लिए, उसका डायग्राम समझाते हैं आपको। तो इनकी जो सड़कें थी, देखो नगर है तो सड़कें तो होंगी, पक्की सड़कें थी, है ना, राजपथ टाइप की सड़कें थी। तो बड़ा सा एक राजपथ मिलता है हमको, लगभग तैंतीस फीट चौड़ा राजपथ मिलता है, तैंतीस फीट का ही, थर्टी थ्री फीट का चौड़ा राजपथ है, इसको राजपथ मिलता है तैंतीस फीट का। सड़कें जो थी इनकी समकोण पर काटती थी, गोलाई नहीं थी, समकोण पर काटती हुई सड़कें थी। नाइन्टी डिग्री का कोण बनाएंगे यहाँ पे, समकोण पर काटती हुई सड़कें थी। सड़कें जो थी वो बीच में उभरी हुई, नीचे ढलान, ताकि जो भी पानी है वो बारिश का पानी ढलानों पर चला जाए, सड़कों में गड्ढे ना हो, आज की तरह जो गड्ढे होते हैं, है ना, तो बीच में थोड़ी सी उभरी हुई ढलान वाली। इसी से हम बात करें नौ फीट छोटी सड़क निकलती है, नौ फीट की छोटी सड़क निकलती है। उसके बाद में चार फीट की एक और छोटी सड़क निकलती है, चार फीट की। कुछ इस प्रकार से सड़क का विन्यास है चारों तरफ से ना। और यहाँ पर मकान बने हुए हैं क्रम से, एक मंजिला मकान बने हैं, दो मंजिला मकान बने हैं, और बीच में यहाँ पे इनका पार्क हो गया या फिर सभा भवन हो गया, जो जो चीजें हैं वो सब यहाँ पर मिलती हैं, है ना, ठीक है। और इनके जो खिड़की दरवाजे हैं वो सड़क, मेन सड़क की तरफ ना खुलते हुए अंदर की ओर खुलते हैं। तो ये पूरे का पूरा सभ्यता में कुछ इसी प्रकार की नगरों का नियोजन है। पूरा नगर जो मकान बने हैं या जो भी सड़कें बनी हैं सब इसी प्रकार से बनी है, ठीक है। समकोण पर काटती हुई सड़कें हैं, है ना, नोट करना, समकोण पर काटती हुई सड़कें हैं। अच्छा, jal nikasi की बात करें, जो jal nikasi यहाँ पर थी ना इस समय जब इसका utkhanan हुआ इस सभ्यता का, तब ब्रिटेन में भी ऐसी jal nikasi की व्यवस्था नहीं थी आधुनिक काल में, है ना। उस समय भारत में इस प्रकार की jal nikasi हमको मिल गई थी। तो jal nikasi की बात करें तो जैसे ही हमारा भवन है, ठीक है, तो यहाँ से आपका निकलता है मेन एक नाली निकलती है, मकान के बीच में से एक नाली निकलती है, घर के अंदर से एक नाली निकलती है, छोटी नाली निकलती है, छोटी नाली ढकी हुई है, ये पूरी तरह से पैक्ड है ना, ढकी हुई है। ये छोटी नाली जाके नहीं मिलती है मंझली नाली में, मंझली नाली में मिलती है। मंझली नाली भी ढकी हुई है, पैक्ड है, और इसमें बीच बीच में ढक्कन लगे हुए हैं, सोख्ता बोलते हैं इसको, सोख्ता, ड्रेनेज है ना सिस्टम बात कर रहे हैं, jal nikasi, ताकि बीच में अगर आपका कुछ भी कचरा फंस जाता है इसको खोल के साफ कर सकते हैं, सोख्ता। जो मंझली नाली है ये बड़े नाले में जाके मिलती है, बड़ा नाला है, बड़े नाले में जाके मिलती है, इसमें भी सोखते लगे हुए हैं और ये भी ढकी हुई है। ठीक है, जो बड़ा नाला है आपका कहाँ जाता है, वो नदी में जाके मिल जाता है। तो इस प्रकार से ये नालियों की जो जुड़ाई है जिप्सम और बिटुमिनस से करते थे। इस प्रकार से इस पूरे के पूरे सभ्यता में हमको jal nikasi के साक्ष्य मिलते हैं, एक दो स्थानों को छोड़ के। ठीक है, चित्र बना लीजिए आप लोग। मेन चीज क्या ध्यान रखनी है आपको कि जो स्थल से साक्ष्य मिले हैं, अगर कभी कभी परीक्षा में आप इसका उत्तर भूल जाएं कुछ भी, सबसे अधिक जो हमको चीजें मिली हैं वो हमको मिली हैं मोहनजोदड़ो से। ठीक है, तो जब आप कुछ ना लगा पाए तो आंसर लगा देना मोहनजोदड़ो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हर जगह काम नहीं करेगा ट्रिक। ठीक है, अच्छा, इस सभ्यता का पतन कैसे हुआ, अगर आपसे पूछे कि पतन कैसे हुआ, तो ये भी एक अपने आप में उलझी हुई कहानी है, क्योंकि पतन के बारे में भी वैज्ञानिक सब एक मत नहीं है, जितने भी इतिहासकार हैं वो भी एक मत नहीं है। ठीक है, अलग-अलग लोगों के अनुसार इसका पतन अलग-अलग हुआ है। कुछ लोग बोलते हैं, जैसे व्हीलर कहते हैं कि सैंधव सभ्यता का पतन आक्रमण के कारण हुआ है, विदेशी आक्रमण हुआ था, ये लोग अपनी सुरक्षा के लिए तैयार नहीं थे करने के लिए और ये खत्म हो गए। जॉन मार्शल कहते हैं कि जैसे कि उन्होंने मोहनजोदड़ो का बताया कि मोहनजोदड़ो से हमको सात टीले मिले हैं, पहली बार बाढ़ आई ये अगले टीले पर शिफ्ट हो गए, दूसरी बार बाढ़ आई फिर अगले टीले पर शिफ्ट हो गए, ऐसे करते करते मोहनजोदड़ो सात बार बसा और सात बार उजड़ा, उसके बाद कोई टीला नहीं बचा तो ये नष्ट हो गए, अपने आप में विलुप्त हो गए, है ना। तो बाढ़ हो गया, विदेशी आक्रमण हो गया, जलवायु परिवर्तन हो गया, या फिर नदी मार्ग परिवर्तन हो गया, है ना। ये सब क्योंकि देखो ये पूरी नगरीय सभ्यता थी, ईंटों का उत्पादन होता था, बड़ी मात्रा में पेड़ काटे जाते थे, ठीक है। तो जलवायु परिवर्तन अपना एक मामला सही है इसका, ठीक है। तो ये कई सारे इसमें मामले हैं कि इनके पतन के लिए कोई एक कारण निर्धारण, एक कारण नहीं है जिसके कारण का पतन हुआ, ठीक है। तो पतन के लिए कई चीज़ें हो सकती है। तो ये आपका हड़प्पा सभ्यता के महत्वपूर्ण कुछ प्रश्न थे, ठीक है। और अभी आपकी साइंस की और इकोनॉमिक्स की क्लासेस भी मैं लेने वाला हूँ। इसी के साथ आपका धीरे-धीरे ये जो सेशन है बढ़ता जाएगा। बीच में भी थोड़ा स्वास्थ्य गड़बड़ हो गया था तो क्लासेस ले नहीं पाए, बाहर जाना पड़ा था काम से। तो आप लोग इनका रिवाइज़ करते रहिए। जिन्होंने पहला वीडियो नहीं देखा है पाषाण काल का, वो वीडियो देखिए, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे आपसे। Thank you very much.